Good morning friends, welcome back to my channel. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Shashi Lodhi Vlogs में। और आप सब कैसे हो यह मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो आज मैं व्रत की दो रेसिपी लेकर आई हूँ जो सेंधा नमक के बिना बनी हुई है, इनमें कोई नमक नहीं डला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने समा के चावल होते हैं, भगर होती है, उसे ले लिया है। जो व्रत में खाए जाते हैं समा के चावल, उनको ले लिया है। और यहाँ पर मैंने एक कटोरी ली है, लगभग 200 ग्राम के आसपास होंगे। तो इन्हें मैंने अच्छे से धोकर एक घंटे के लिए भिगोने रख दिया है। ओके, तो एक घंटे भिगोने के बाद इसका पानी निथार के, पानी निकाल के इन्हें आपको मिक्सर में डाल लेना है। और मिक्सर में थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर अच्छे से पेस्ट बना लेना है। ऐसे नहीं पिसेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ही इस तरह का आपको पेस्ट बना लेना है मिक्सर में ही। तो चलिए इसको अब क्या करना है, हमें आधा बैटर इसका हमें अलग बाउल में निकाल लेना है। तो ये देखिए आधा बैटर हमने निकाल लिया है इसका। और आधे में हमें ये दो आलू लिए हैं, उबले हुए आलू हैं। अगर आप कच्चा आलू लेना चाहें तो बारीक कट करके इसमें डाल के आप पीस सक पीस लीजिए। तो यहाँ पर मैंने उबले आलू डालकर अच्छे से इस तरह का बैटर बना लिया है। थोड़ा और पानी लगेगा पीसने में, तो पानी डाल डाल कर आपको इस तरह का बैटर बना लेना है, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा। और यहाँ पे मैंने तीन से चार मिर्च ली हैं हरी, कट कर ली हैं बारीक, तो इन्हें दोनों बैटर में मिला देना है। और धनिया पत्ती हैं, इनको भी हमें दोनों बैटर में मिला लेना है। और याद रखना है आपको सेंधा नमक नहीं डालना है। अगर आप सेंधा नमक खाते हैं तो डाल सकते हैं। और यहाँ पर कुछ मूंगफली के दाने हैं जो हमने क्रश करके ले लिए हैं और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और मैं व्रत में सेंधा नमक नहीं खाती हूँ, कोई भी नमक नहीं खाती मैं, इसलिए मैंने नमक नहीं डाला है। अगर आप सेंधा नमक खाते हैं व्रत में तो वो डाल सकते हैं। और अगर आप बिना व्रत के भी ऐसे ही ब्रेकफास्ट में बनाना चाहते हैं इसे, तो आप और भी सब्जियां ऐड करके नमक वगैरह डाल के, मिर्ची डाल के अच्छे से बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने तवे पर थोड़ा सा घी डाला है और घी डाल के अच्छे से इस बैटर को फैला लिया है, जिसमें हमने आलू को आ, पीसा था ना, उस बैटर को फैला लिया है। और उसे अच्छे से थोड़ा सा सेट होने के बाद इस पर थोड़ा सा घी डाल लेना है और दो मिनट के लिए सेक लेना है। दो मिनट सेकने के बाद दूसरी तरफ पलट लेना है और इसे भी हमें दो मिनट के लिए अच्छे से सेक लेना है।
और आलू तो इसमें बॉयल है ही, ये बॉयल पिसा हुआ आलू है तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगेगी सिकने में। तो चलिए जब तक वो दो मिनट के लिए सेक रहा है तब तक हम यहाँ पर, वो मेरे लिए इनफ है, काफ़ी है इतना। तो मैंने जो हमारी बेटी है उसके लिए हमने कुछ और लिया है। तो उस बैटर में मैंने थोड़ा सा नमक डाला है और ये बाकी का जो कटोरी वाला बैटर है उसके लिए मैंने एक बॉयल आलू लिया है, उसे इस तरह से कट कर लिया है। ना ज़्यादा मोटा करना है ना ज़्यादा पतला करना है, ओके। तो इस तरह से हमें ले लेना है। तो ये देखिए इस कितना अच्छे से हमारा ये सिक चुका है। और इसी तरह से आपको दोनों तरफ अलट पलट कर अच्छे से हमें सेक लेना है। और ये बहुत ही अच्छा पैन केक की तरह या पराठा कह लें, पराठे की तरह बन चुका है। तो ये देखिए अच्छे से सेकने के बाद निकाल लिया है। और ये हमारा जो कटोरी का बैटर है इसमें भी हमने सेंधा नमक नहीं डाला है। और जो आलू कट किया था, आलू की चिप्स बनाई थी, उन उनको इस कटोरी के बैटर में डिप करके अच्छे से हमें तवे पर डाल लेना है। और ये बैटर चिपकता नहीं है तवे पर, हल्का सा हमें चिकनाहट चाहिए तवे पर बस, और बिल्कुल भी चिपकता नहीं है तवे पर। तो इस तरह से हमें सारी आलू की चिप्स को इस पर डाल लेना है तवे पर और थोड़ा सा सेट होने के बाद इस पर घी थोड़ा सा डाल लेना है और दो मिनट के लिए रख दीजिए। और दो मिनट बाद अच्छे से एक तरफ सेट होने के बाद दूसरी तरफ भी पका लीजिए, दो मिनट और पका लीजिए। और कुल इसमें आपको एक बैच में चार से पाँच मिनट लग जाते हैं पकाने में। और यहाँ पर याद रखना है आपको फ्लेम हाई नहीं रखना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर ही आपको पकाना है। और यहाँ पर मैंने बॉयल आलू लिए हैं, अगर आप कच्चा आलू लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हमने अच्छे से इन्हें अलट पलट कर सेक लिया है। और इन्हें आपको क्या करना है, ऐसे तो खाने में अच्छे नहीं लगेंगे क्योंकि हमने इनमें सेंधा नमक नहीं डाला है। तो आपको क्या करना है, आप मीठा दही लीजिए और मीठे दही के साथ खाइए तो बहुत ही अच्छा टेस्ट में बिना नमक के बहुत ही अच्छा इनमें टेस्ट आ जाता है। या फिर दूध ले सकते हैं मीठा, दूध के साथ भी आप मीठे खा सकते हैं मीठे दूध के साथ, तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो इसी तरह से हमने ये कच्चा आलू लिया है और कच्चे आलू को इसी बैटर में डिप करके और इसमें नमक डाल लिया है। तो ये मेरी बेटी के लिए हो जाएगा और फैमिली मेम्बर है उनके लिए भी हो जाएगा। तो कच्चा आलू ये लिया है और इन्हें आपको दो मिनट के लिए ढककर पका लेना है, क्योंकि हमने ये कच्चा आलू लिया है तो इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो इसे ढककर आपको अच्छे से अलट पलट कर पका लेना है। और यकीन मानिए ये बहुत ही अच्छा टेस्टी लगता है। और इसमें आप ऐड क्या करना है, सिर्फ नमक ऐड करना है। अपने लिए व्रत के लिए बनाना चाहें तो व्रत के लिए बिना नमक के बना लीजिए और उसी बैटर में आप नमक ऐड करके बाकी लोगों के लिए आप बना सकते हैं। और बैटर भी हमारा एक ही था, एक ही बैटर से हमारी दो रेसिपी बनकर रेडी हो जाती हैं। बस उसमें हमें आलू को थोड़ा पीसना था और इसमें आलू की हमें चिप्स लेना है बनाकर, बस इतना ही डिफरेंट है और कुछ नहीं करना है। तो इसी तरह से हमने ये बैच सेक लिया है और अब ये है हमारा पैन केक उसी बैटर का, जो हमने आलू पीसा था ना उस बैटर का। तो इसे हमने नमक डाल के ले लिया है, इसमें हमारा नमक डला है बाकी फैमिली मेम्बर्स के लिए। तो इसे भी उसी तरह से हमें सेक लेना है। और ये हमारी रेसिपी, दोनों रेसिपी व्रत वाली रेसिपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना और नोटिफिकेशन ज़रूर दबाना, जिससे हमारी और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आज आप तक पहुंचते रहें। तो ये देखिए हमारा ये मीठा दही है, मीठे दही के साथ एंजॉय करिए, बहुत ही अच्छा टेस्ट में बेस्ट लगने वाला है बिना सेंधा नमक के ये हमारी पराठा। ओके, तो ये आप ज़रूर करके देखिए और हमें बताइए कमेंट करके, और लास्ट में सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना चैनल को। Thank you guys.